हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे louki se paneer. Louki se paneer बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। वैसे तो बच्चे हों या बड़े बहुत ही कम louki खाते हैं और अगर हम इसका पनीर बना देंगे तो सब बड़े ही चाव से इस पनीर को खाएंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो louki ली हैं। तो ये हमारी छोटी-छोटी सी louki हैं, तो मैंने यहाँ पर दो louki ली हैं। अगर बड़ी हो तो आप इसमें एक भी ले सकते हो। और अब हमें इसके इस तरह से छिलके उतार लेने हैं। तो इसी तरह से मैं दोनों louki को छीलकर तैयार कर लूँगी। और अब मैं louki के दो टुकड़े कर लूँगी और इस तरह से हमें इस louki को छोटे-छोटे से पीसेस में काट लेना है। तो इसी तरह से हम दोनों louki के छोटे-छोटे से पीस कर लेंगे। आप चाहो तो यहाँ पर गोल भी कर सकते हो। तो इसी तरह से मैं दोनों लौकियों को काट कर तैयार कर लूँगी। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने louki को काट लिया है और अब हमें इसको धो लेना है। और अब मैंने लिया है जार और जार में हमें इस louki को डाल देना है। और अब हम इसका ढक्कन लगा देते हैं और इसको पीस लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इसको पीस कर तैयार कर लिया है और मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डाला है। और यहाँ पर इसका पेस्ट इस तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। और अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो मैंने इसको निकाल कर एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं डाल रही हूँ यहाँ पर एक बड़ा चम्मच मैदा। आप चाहो तो यहाँ पर चावल के आटे का यूज भी कर सकते हो। और थोड़ा सा यहाँ पर मैंने इसमें दूध डाला है। और अब मैं इसमें आधा चम्मच नमक डाल दूँगी। और अब हम इसको अच्छी तरह से मिलाकर तैयार कर लेंगे। इसमें हमने जो मैदा और जो दूध डाला है उसको अच्छी तरह से मिलाकर इस तरह का पेस्ट हम इसका तैयार कर लेंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक प्लेट ली है और अब हम इस पेस्ट को इस प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो यहाँ पर सारे पेस्ट को मैंने इसमें डाल दिया है। अब इस तरह से हम इसमें फैला देंगे और अच्छी तरह से हमें एक जैसा करते हुए इसको फैलाना है। कहीं पर मोटा पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक सा हमको इसको फैलाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सारे पेस्ट को इसमें अच्छी तरह से फैलाकर तैयार कर लिया है।
ये देखिए, बिल्कुल इस तरह से हमने इसको फैलाकर तैयार कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में पानी लिया है और गैस पे चढ़ा दिया है। उसमें मैंने दो प्याज डाली हैं और तीन टमाटर मैंने इसमें डाल दिए हैं। और अब हमने जो पेस्ट तैयार करके रखा है उसको इस पर इस तरह से रख देना है। उसके बाद हमें इसको अच्छी तरह से ढक देना है और गैस को ऑन कर देना है और पकने देना है। और अब हम इसको चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर हम इसमें हाथ से इस तरह देखेंगे तो यहाँ पर हमारा जो ये पेस्ट है पककर तैयार है और बिल्कुल रेडी है। अब हम टमाटर को भी चेक कर लेंगे, प्याज को भी। तो ये भी देखिए पककर पूरी तरह से तैयार है। और मैंने इनको एक प्लेट में निकाल लिया है जिससे कि ये अच्छी तरह से ठंडे हो जाएं। उसके बाद हमें इनको इस तरह से अलग कर देना है जिससे इसकी परतें खुल जाएं और फिर जार में इसको हमें डाल लेना है जिससे अच्छी तरह से ये पिस जाएगा और ढक्कन लगा देना है और हमें इसको पीस लेना है। तो ये पिसकर तैयार है। तो इसको मैंने थोड़ी देर के लिए, लगभग आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखा है या फिर आप ऐसे ही रख सकते हो। और फिर इस तरह से हमको इसको काट लेना है। बिल्कुल पनीर के से ही पीस इसके काटने हैं। और अब प्लेट को थोड़ा सा घुमा देंगे और फिर इस तरह से हम इसको काट लेंगे। इधर से भी ये कट जाएंगे तो हमारे यहाँ पर पनीर के पीस जो है बनकर तैयार हो जाएंगे। और अब हम इस पनीर को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैंने इसके पीस किए हैं और एक प्लेट में हमने इसको निकाल लिया है। और कढ़ाई में हम डालेंगे यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऑयल। ऑयल को अच्छी तरह से हमको गर्म कर लेना है। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने सरसों का ऑयल डाला है और गर्म हो गया है और मैंने यहाँ पर जीरा डाल दिया है। जीरे को हमें चटकने देना है। आप चाहो तो यहाँ पर घी या रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारा जीरा अच्छी तरह से चटक गया है। और अब मैंने यहाँ पर डाले हैं चार तेज़पात के पत्ते, दो दालचीनी के टुकड़े, तीन चार लौंग और यहाँ पर एक दौड़ा डाला है मैंने। उसके बाद यहाँ पर पाँच छः मैं यहाँ पर काली मिर्च भी यहाँ पर डाल दूँगी और इनको थोड़ा सा चटकने दूँगी जिससे कि इसका फ्लेवर जो है इसमें ऑयल में मिक्स हो जाए। तो इन खड़े मसालों को चटकने के बाद हम यहाँ पर डाल देंगे जो हमने पीस कर जो पेस्ट बनाया था उसको। तो यहाँ पर मैंने पेस्ट को डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से चलाएंगे और इस पेस्ट को हमें काफ़ी अच्छी तरह से भून लेना है। मिक्स करते हुए हमें इसको अच्छी तरह से भून लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर चार पांच कटी हुई हरी मिर्च ली हैं जिसको छोटे टुकड़ों में काटा है, उनको मैंने इसमें डाल दिया है। इनको भी हम इसमें में मिक्स कर लेंगे और इसको पकने देंगे।
और इसको जब तक पकाएँगे जब तक कि ये हल्का ब्राउन ना हो जाए और अच्छी तरह से पककर तैयार ना हो जाए। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें इसको पका लेना है और अब हम इसमें मसाले डालेंगे। अब डालेंगे इसमें एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच से थोड़ी सी कम इसमें मैं लाल मिर्च पाउडर डालूँगी। आधा चम्मच इसमें हम धनिया पाउडर डालेंगे और उसके बाद स्वाद अनुसार हम यहाँ पर नमक डाल देंगे और आधा चम्मच ही मैं इसमें गरम मसाला डाल दूँगी। मसालों को हमें इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और अच्छी तरह से हमको इनको भून लेना है। तो ये देखिए हमारा यहाँ पर मसाला अच्छी तरह से भुनकर तैयार है और इसी तरह का मसाला हमें भूनकर तैयार कर लेना है। उसके बाद हमने जो पनीर के पीस रखे थे उन्हें इसमें डाल देना है और इस तरह से एक एक कर कर हम इसमें पनीर के पीस को डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने पनीर को डालकर इसमें तैयार कर लिया है और अब हमें इनको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेना है इस तरह से। आप चाहो तो ऐसे भी इसको खा सकते हो, पर मैं थोड़ा सा इसको पतला करूँगी। तो यहाँ पर मैंने इसमें डाल दिया है थोड़ा सा पानी और इसको थोड़ा सा हम पका लेंगे। सब्जी बनकर रेडी है। इसमें ऊपर से डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया और अब हम सब्जी को एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो मैंने इसको एक बर्तन में निकाल लिया है और ये यहाँ पर louki ka paneer बनकर रेडी है और बिल्कुल पनीर जैसा ही इसका टेस्ट आता है। बच्चे वैसे तो louki खाते नहीं हैं, बहुत से बड़े लोग भी louki नहीं खाते हैं, तो इस तरह से वो louki भर भर के खाएंगे और इस तरह से इसको पनीर का नाम दिया गया है जिससे कि बच्चे इसको शौक से खाएं। उनको पनीर बताइए और इसको louki को बहुत ही अच्छी तरह से उनको खिलाइए और पनीर का नाम सुनते बच्चे इसको बहुत ही आसानी से चट कर जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.